Hello friends, welcome back to my channel mom and kids corner रादे क्रिशना तो आज की जो वीडियो है वो एक requested वीडियो है मेरे एक वीवर ने river बनाने के लिए request किया था तो चलिए start करते हैं river बनाना इसमें मैंने try किया है कि easy way से हम जनमस्ट मी में river बना सके हैं तो इसके लिए हमें cardboard चाहिए और उसके हमें river draw करनी है और उसकी हमें center से cutting करनी है और outer part उसका छोड़ देना है ये मैंने वसुदेव जी की drawing बनाई है जहां वो कृष्णा को ले जाएंगे तो ये मैंने pencil color का use किया है इसमें और इसको हम cardboard पे रखके इसकी cutting कर लेते हैं और cardboard पे हमें इसे paste करना है इसमें हमें बहुत finishing के साथ cutting करने की जरूरत नहीं है और नहीं हमें पूरा figure के according cardboard चाहिए अगर center तक भी cardboard आ रहा है तो कोई problem नहीं है इसमें हमें केवल support देने के लिए back side में cardboard को paste करना है यहां हमें एक चीज का ध्यान रखना है कि जो हमने वसुदेव जी की figure के पीछे cardboard चिपकाया है तो उसमें foot वाले portion के पीछे cardboard नहीं चिपकाएंगे उसको क्योंकि हमें आगे fold करना है और आगे fold करने के बाद जो cardboard वाला portion है उसे हमें अंदर attach करना है जो हम blade की help से mark लगाएंगे यह मैंने cardboard पे paste कर लिया है और इस dry होने के लिए लग देते हैं और अब हम अपने river वाला cardboard ले ले लेते हैं और उसको center से cutting करते हैं अब हमें क्या करना है अपने base के according जितना बड़ा हमने बनाना है एक white paper लेना है और pencil color से उस पे blue pencil color से उस पे एक ही direction में color करना है पानी की look देने के लिए और इस paper को हमें back side से चिपका देना है river वाले cardboard पे अब हम इसे dry होने देते हैं अब हमने जो वसुदेव जी बनाए थे उनको हमें इस पे attach करना है तो वसुदेव जी attach करने के लिए हमें जहां भी उनको लगाना है उसका हम एक mark कर लेते हैं पैंसर से और उसके बाद figure के according की जितनी बड़ी हमारी वसुदेव जी के पैरों की plan था रही है उस पे हम जो है कट मार्क लगा लेंगी कार्ड मोर्ड पे ब्लेड की हैंब से एक फूट हमें रिवर के अंदर रखना है और एक फूट के अकॉर्डिंग हमें मार्क लगाना है अब हमने जो रिवर वाला पेपर पीछे से चिपकाया है उसके उपर ग्लू लगाके कॉटन पेस्ट करनी है कॉटन को हम थोड़ा स्प्रेड करके पूरी रिवर के उपर पेस्ट कर देंगे इससे हमारी जो रिवर में वेप्स होती है उसकी बहुत यह अच्छी लुक आती है अब हम इसे ड्राई होने देते हैं और बाहर के पोर्शन को हम इतने कलर कर लेते हैं ब्राउन और ग्रीन कलर से अब हम इसे प्राई हो आती है झाल झाल आप हम इसमें थोड़े ट्रीज अटैच करेंगे तो यह मैंने पेपर पे जो हैं कुछ ट्रीज और जाड़ियां बना ली हैं और मैंने कम बनाई हैं थोड़ी टाइम शॉर्टेस की विज़े से आप चाहें तो ज्यादा भी बना सकते हैं यह देखिए मैंने खाली दो तीन ही बनाई हैं और इसको भी हम अटैच कर देंगे और अटैच करने के लिए हम ऐसे ही करेंगे जैसे कि हमने वस्तुदेव जी को किया था पहले हम पैंसे से मार्क करेंगे लैंस के अकॉर्डिंग और उसके बाद उसमें ब्लेड की हैव से कट मार्क लगाएंगे और उसमें हम इसको फिक्स कर लेंगे साषी प्ताय कर देंगे तो लीजे हमारी रिवर बिल्कुल डेडी है अब हम इसे कारागार के साथ रख सकते हैं और कारागार की मीडियो मैं अपने चैनल पे पहले ही अप्रोड कर चुकी हूँ तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है तो जो कारागार देखना चाहें वो वहाँ से देख सकते हैं यहां मैंने back side में green color का दुपट्टा लगा दिया है और side में एक flower vase लगा दिया है उसके आगे मैंने कारागार set किया है और उसके बराबर में मैंने river set की है तो आप अपने according कारागार और river को decorate कर सकते हैं मैंने river थोड़ी छोटी बनाई है space के according आप चाहें तो उसका बेस थोड़ा बड़ा रख सकते हैं तो रीवर भी जो है वो थोड़ी बड़ी बन सकती है मैंने अपने पास जो इस पेस था उसके अकॉर्डिंग इसको थोड़ा छोटा बनाया है आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर वीडियो थैंक यू फॉर वाचिंग रादे कृष्णा प्लीज लादे कृष्णा